तो यार गाइस हम लगाने वाले हैं एक अमरूद का पेड़ अपने घर में। और अमरूद का जो पेड़ है वो बहुत बड़े बड़े अमरूद आते हैं, बहुत मोटे अमरूद आते हैं और लाल अमरूद आते हैं। तो उसके लिए मैं मिट्टी लेके आया हूँ और मिट्टी मैं ले आया हूँ और मिट्टी भी अच्छी वाली है। इसमें मैंने थोड़ी डीएपी मिलाई है और थोड़ी मिलाई है भूसी, जो भूस होता है। ये देखिए डीएपी है, इसको थोड़ा सा डाल देता हूँ इसको। इसको डालने से क्या होता है, पेड़ में जो है थोड़ी जान आ जाती है, मिट्टी का जो मॉइस्चर है वो थोड़ा बढ़िया हो जाता है। और इसमें हम पहले मिट्टी भर लेते हैं और एक पेड़ हमने पहले लगा रखा था, छोटा सा पेड़ था, बहुत बड़े अमरूद का। वो पेड़ भी हमारे घर में ही खड़ा है, वो दिखाऊंगा आपको मैं लास्ट में। तो मैंने सोचा क्यों ना इस पेड़ को लगा देते हैं, बहुत बड़े अमरूद आते हैं। देखिए ये है छोटा सा पेड़, ये अभी मैंने कुछ दिनों पहले लगाया था और इसको हम छोटी बाल्टी से निकाल कर बड़ी बाल्टी में लगाएंगे और ये बहुत जल्दी ग्रोथ करेगा, क्योंकि मिट्टी का मॉइस्चर जो होता है ना, जिस मिट्टी का मॉइस्चर अच्छा होता है उस मिट्टी में कोई भी पौधा होता है वो ग्रोथ बहुत तेज़ी से करता है। तो इसको हम उखेड़ लेते हैं बाल्टी में से। ये बाल्टी मेरे को लग रहा है तोड़ना पड़ेगी, ऐसे ये बात बनेगी नहीं। इसको तोड़ लेते हैं पहले, तोड़ के निकाल लेते हैं। निकालने के बाद फिर हम इसको पेड़ को इसमें लगाएंगे। तो यार दोस्तों कोई भी पेड़ लगाना हो ना, उसके लिए बहुत सेफ्टी होती है और दो तीन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है पेड़ पेड़ उगाने के लिए। और ये अमरूद अमरूद के पेड़ जो होते हैं ये थोड़े वैसे होते हैं, बेशरम टाइप के होते हैं, इनको कैसे भी करके लगा दो ये हो जाते हैं, ये मरते नहीं है कि बेड़ होती है। और ये बहुत बढ़िया पेड़ है, इसको मैं पूरा तोड़ लेता हूँ और तोड़ने के बाद इसको पूरा अलग ही कर लेता हूँ। अलग करके मैं आपको दिखाता हूँ पूरा, देखो किस तरीके से ये पेड़ जो है, ये देखिए ये पूरा पेड़ अलग हो गया। और अलग होने के बाद अब हम इसको लगाएंगे मट्टी में बढ़िया तरीके से, और मट्टी ये बहुत बढ़िया वाली मट्टी है। तो दोस्तों कोई भी पेड़ लगाना हो किसी तरीके का, जब पेड़ लगाते हो तो उसमें जो पत्ते लगे हो ना, उसके सारे पत्ते तोड़ देना चाहिए। फिर अब दो पत्ते छोड़ना चाहिए ऊपर के कल्ले कल्ले, क्योंकि जब पेड़ लगाते हैं अपना तो थोड़ा पेड़ जो है मुरझा जाता है, और जब पत्ते तोड़ देते हैं तो पूरा जोर जो है पेड़ पर आ जाता है, जो ऊपर के दो पत्ते रहते हैं। तो चलिए इसके साइडों में थोड़ी थोड़ी मट्टी डाल देते हैं और थोड़ी थोड़ी मट्टी डाल के इसको और कर देते हैं इसको सेट। तो दोस्तों पेड़ लगाने का सबसे आसान तरीका है, और ये अमरूद मैं आपको दिखाऊंगा, काट के भी दिखाऊंगा, मेरे पास रखे भी हैं। और कितने अमरूद आते हैं एक पेड़ पे, इतने इतने बड़े अमरूद आते हैं, एक एक अमरूद पौन पौन किलो, एक एक किलो का एक एक अमरूद होता है। और इसलिए मैं इस पेड़ को लगा रहा हूँ, वैसे मैं इतनी सरदर्दी लेता नहीं। ये देखिए मैंने इसके पत्ते तोड़ दिए, और पत्ते तोड़ने से क्या होता है, जो जोर होता है ना पूरा एकदम मट्टी जब जोर लगाती है तो पेड़ जो है एकदम तेज़ी से ग्रो होता है। और अभी ये दो पत्ते रह गए, इनको भी तोड़ दूंगा मैं, पहले इसको बढ़िया तरीके से लगा लूँ, उसके बाद इनको भी तोड़ दूंगा। और तोड़ने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद क्या होगा, इसको रख देंगे धूप में, क्योंकि धूप का लगना भी बहुत ज़रूरी है। इस समय सर्दी का टाइम है, दिसंबर का महीना है, और दिसंबर महीने में पेड़ हुआ या इंसान हुआ कोई भी हुआ, उसको धूप तो बहुत ही ज़रूरी चाहिए। बिना धूप के तो कोई भी चीज़ उग ही नहीं सकती। तो इसको अभी हम लगा देते हैं। लगाने के बाद पानी डाल देते हैं। पानी डालने के बाद मैं इसको रख दूँगा धूप में, क्योंकि ऐसा रखना है क्योंकि सुबह सुबह की धूप लगेगी और शाम को इसमें शाम के टाइम धूप नहीं लगेगी। पूरे दिन की धूप में रखेंगे तो ये सूख भी सकता है, मुरझा भी सकता है। तो हम क्या करेंगे, इसको इसको ऐसा रखेंगे कि सुबह की धूप दो तीन घंटे की इसको धूप लगे, बाकी ये छाई में रहे या जो कि इस पर ज़ोर ना पड़े और ये मुरझाए ना। तो ये मैंने लगा दिया एक बड़ी बाल्टी में, छोटी बाल्टी से लेके इसको इसको बोलते हैं ट्रांसपोर्ट। छोटी बाल्टी से बड़े बाल्टी में ट्रांसपोर्ट कर दिया। अब इसके जो दो पत्ते रह गए इनको भी मैं तोड़ दूँगा बाद में। ये ये देखिए, इनको भी मैं तोड़ दे रहा हूँ। अब सिर्फ़ दो पत्ते रह जाएँगे, कली रह जाएँगी इसमें। धीरे धीरे से छोटी छोटी सी जो कली रह जाएँगी, उनके ज़रिए ये पेड़ जो है जल्दी ग्रो हो जाएगा। और जल्दी ग्रो होने का कारण ही यही है, अगर इन पर पत्ते रहते तो पूरा ज़ोर जो है पत्तों पर रहता। अब ये पत्ते तोड़ने के बाद जो पूरा ज़ोर जो आएगा ना, इसका मिट्टी का मॉइस्चर जो इसको ज़ोर देगा, और उसमें मैंने डीएपी डाल रखी है। अब इसको थोड़ी सी जगह बना देते हैं, पानी पूनी थोड़ा अच्छे से डाल देते हैं इसको।
कितनी मट्टी डालेंगे।